गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं Vinay Kumar आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं UPSC परीक्षा ऑनलाइन क्लासेस में। दोस्तों आज हम अपने इस चैनल पे आपको पढ़ाने वाले हैं 11 april 2021 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को। और डेली सुबह सात बजे मेरे चैनल पे आपको करंट अफेयर से रिलेटेड एक वीडियो मिलता है, जिसमें मैं आपको डेली मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूरे डिटेल से कंप्लीट कराता हूँ। और आज भी मैं आपके लिए कुछ ऐसे क्वेश्चंस लेके आया हूँ जिनको हम डिटेल से पढ़ने वाले हैं। एक एक चीज़ हम देखेंगे जो भी करंट अफेयर की होती है, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम व्यू से, सभी मैं इस वीडियो में कंप्लीट कराऊंगा। तो जो लोग चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि चैनल से जुड़े हुए कोई भी नोटिफिकेशन आप मिस ना कर पाएँ। दोस्तों आज वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि देखिए आप लोग जितना हो सके उतना मेरा वीडियो को शेयर कर दीजिए करें, ठीक है, अपने दोस्तों के पास और मतलब फ्रेंड्स जो भी हैं सबको, क्योंकि देखिए वीडियो पे काफ़ी कम व्यूज़ आ रहे हैं। और उसके बाद मैं आपको रेगुलर मैथ की क्लास और जीके की क्लास भी देना चाहता हूँ। तो देखिए जितनी जल्दी ये वीडियो ग्रो करेंगी उतनी जल्दी मैं और सब्जेक्ट आपको यूट्यूब चैनल पे प्रोवाइड कराऊंगा। ऐसे मुझे भी अच्छा नहीं लगता है फालतू की मेहनत करते वक्त, ठीक है। तो जब ज़्यादा वीडियो ग्रो हो जाएगी, ज़्यादा लोग देखने लगेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा और इसी प्रकार से फिर मैं आपसे कनेक्ट हो पाऊँगा। तो प्लीज़ आप वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए और कम से कम कम से कम जितना आप मतलब शेयर कर सकते हैं उतना करिए, ठीक है, मतलब कर दीजिएगा, ठीक है। और चलिए शुरू करते हैं अब इस वीडियो को। और सबसे पहले आज देखते हैं अपने करंट अफेयर के पहले क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, रानी एलिजाबेथ द्वितीय के पति का क्या नाम था जिनकी मृत्यु निन्यानवे वर्ष की उम्र में हो गई? तो इनका नाम देखिए दोस्तों क्या है, प्रिंस फिलिप। प्रिंस फिलिप इनका नाम है। और ब्रिटिश इतिहास में सबसे लंबे समय सेवारत शाही सहचारी थे और 96 वर्ष के जब ये हो गए तो 2017 में इन्होंने ये सभी जो अपने कर्तव्य थे इनसे इनको निवृत्त कर दिया गया, मतलब एक तरीके का रिटायरमेंट दे दिया गया था इनको। और अभी तीन साल बाद मतलब कि निन्यानवे साल में ये क्या हो गए, इनको मृत्यु प्राप्त हो गई और अब ये इस दुनिया में नहीं रहे। तो याद रखिएगा रानी एलिजाबेथ द्वितीय के कौन है, ये पति हैं प्रिंस फिलिप। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर हमारा, विश्व होम्योपैथी दिवस कब होता है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, होम्योपैथी दिवस, और ये आपका होता है 10 अप्रैल को। कब होता है? 10 अप्रैल को। होम्योपैथी की अगर दोस्तों हम बात करें तो यहाँ पर होम्योपैथी के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है। और एक व्यक्ति थे, इनका नाम मैं बता दूंगा आपको, देखिए लिखा है कि डॉक्टर क्रिश्चियन Frederick Samuel Hahnemann. क्या नाम है? Doctor Christian Friedrich Samuel Hahnemann. और इसी दिन 10 अप्रैल को इनकी जयंती होती है, इसीलिए ये जो दिन चुना गया है 10 अप्रैल का विश्व होम्योपैथी दिवस के रूप में मनाया जाता है। वर्ष 2021 में हनेमान का दो जन्मदिन दिवस मनाया गया है। और भारत में अगर देखिए बात करें तो इसको तीन दिवसीय मतलब एक आयोजन किया गया था यहाँ पर केंद्रीय होम्योपैथी अनुसंधान परिषद के अधीन, और ये आपका नई दिल्ली में पड़ता है। और इसका जो विषय रखा गया है विश्व होम्योपैथी दिवस का जो भारत में रखा गया है, विश्व नहीं है, भारत में जो विषय रखा गया है इसका विषय है होम्योपैथी एकीकृत चिकित्सा के लिए रोड मैप। तो ये भारत के लिए है और ये सभी जो मैंने आपको पॉइंट बताए ये सभी पॉइंट इस क्वेश्चन से इंपॉर्टेंट है और आपके लिए कोई भी एक क्वेश्चन में मिलेगा ज़रूर, ठीक है। अब थर्ड क्वेश्चन दोस्तों हमारा यहाँ पर लिखा हुआ है कि छत्तीसगढ़ विरनी पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो इन, ये चुना गया है दूती चंद को। दूती चंद। अभी दोस्तों दूती चंद कौन है? दूती चंद जो है वो उड़ीसा की एक धावक है, बहुत ही प्रसिद्ध धावक है। और 2019 में इन्होंने किया गया था इटली में आयोजित वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में स्वर्ण पदक जीते थे। और भारत की ये पहली महिला थी जिन्होंने किसी भी, किसी भी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम में स्वर्ण पदक जीता हो। तो देखिए एक भारतीय महिला बनी है पहली। और 2018 की मैं बात करूं तो देखिए यहाँ पर जकार्ता में एक प्रतियोगिता हो रही थी और यहाँ पर 100 मीटर और 200 मीटर दोनों में, 100 मीटर और 200 मीटर दोनों में इन्होंने रजत पदक जीता था। तो यहाँ से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके क्वेश्चन बनते हैं और यहाँ से आप इसको टिक करके रखिए कि विरनी पुरस्कार ये आपको देखिए 100% मिलेगा आपको एग्जाम में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत ने किस देश को 100 करोड़ रुपए के गश्त जहाज पी एस जोरो स्टार दिया है? तो देखिए यहाँ पर पी एस जोरो स्टार दिया, तो देखिए यहाँ पर इन जहाज़ों में, ठीक है, ये तीन तरीके के जहाज़ है, पहले मैं बता दूं, और जिसमें से एक था पी एस टोपाज, ये 2005 में दिया गया था। फिर है पी एस कॉन्स्टेंट, ये 2014 में दिया गया था, और ये है petrol, petrol bone Hermes, petrol bone Hermes, ये बॉल होगा, ठीक है, पेट्रोल बॉल हर्मिस, और ये 2016 में दिया गया है। और दिया किसको है? सेशेल्स को दिया है, याद रखिएगा सेशेल्स को दिया है। और अफ्रीकी महाद्वीप का ये एक देश है, ठीक है, अफ्रीकी महाद्वीप का एक देश है, हालांकि ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट से मिलता नहीं है, ठीक है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट से थोड़ा सा दूर है। और क्या नाम है इसका? सेशेल्स। सेशेल्स की अगर बात करें तो देखिए ईस्ट अफ्रीका का एक देश है और इसकी राजधानी दोस्तों है विक्टोरिया, विक्टोरिया इसकी राजधानी है। मुद्रा यहाँ पर चलती है सेशेल्सी रुपया, ठीक है, सेशेल्सी रुपया चलती है। और राष्ट्रपति देखिए यहाँ पर कौन है?
वेवेल राम कलावन, वेवेल राम कलावन भारतीय नाम है ये, ठीक है, याद रखिएगा। वेवेल राम कलावन यहाँ पर कौन है? राष्ट्रपति हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसके द्वारा विश्व बैंक की 103वीं विकास समिति की बैठक में भाग लिया गया? तो ये भाग लिया था निर्मला सीतारमण के द्वारा। और निर्मला सीतारमण दोस्तों कौन है? केंद्रीय वित्त एवं कॉरपोरेट मामलों के मंत्री हैं ये, और भारत की पहली महिला वित्त मंत्री हैं, मतलब पूर्णकालिक। विश्व बैंक की अगर मैं बात करूँ तो देखिए विश्व बैंक का मुख्यालय पड़ता है वॉशिंगटन डीसी में। इसका जो गठन हुआ है वो हुआ है जुलाई 1944 में, और अध्यक्ष इसके कौन है? डेविड मल्पस। डेविड मल्पस इसके कौन है? अध्यक्ष है। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है कि दुनिया का पहला माइक्रो सेंसर आधारित विस्फोटक ट्रेस डिटेक्टर लॉन्च किया गया है, उसका नाम क्या है? तो यहाँ पर देखिए उसका नाम पूछा गया है, तो इसका नाम है नैनो स्नीफर, नैनो स्नीफर। और ये दुनिया का पहला है, इसको यहाँ पर ये याद रखने वाला है कि दुनिया का पहला है। दोस्तों अगर इसको लॉन्च की बात करते हैं तो देखिए इसको लॉन्च किया है आईआईटी बॉम्बे ने, और इस आईआईटी बॉम्बे का साथ दिया है आईआईटी दिल्ली ने। तो यहाँ पर इन दो, देखिए इसको जो पूरी तरीके से विकसित करा है वो श्रेय जाता है आईआईटी बॉम्बे को, जबकि इसमें हेल्प की है आईआईटी दिल्ली के द्वारा, और रमेश पोखरियाल निशंक के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। और रमेश पोखरियाल निशंक कौन है? वर्तमान में केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं। कौन है? वर्तमान में केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं, और 100% ये मेड इन इंडिया से बना हुआ है, मतलब कि इसमें विदेशी 1% भी मदद नहीं दी गई है, 100% क्या है? इंडिया से बना हुआ है। तो काफ़ी अच्छा है क्वेश्चन, ये आपका इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सेवन है दोस्तों, किसके द्वारा टीका उत्सव, तो यहाँ पर टीका उत्सव होगा ये, ठीक है, टीका उत्सव, टीका उत्सव आयोजित करने की अपील की गई है। तो देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा टीका उत्सव आयोजन आयोजित करने की अपील की गई है। और ये देखिए किस किन किन के द्वारा ये अपील की गई है, तो प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा, और किन से की गई है तो आप याद रखिएगा राज्यों के मुख्यमंत्रियों से। राज्यों के जितने भी मुख्यमंत्री हैं उन सभी मुख्यमंत्री से पीएम की अपील है कि वो सभी अपने अपने राज्यों में टीका उत्सव का आयोजन करें और इसके द्वारा कोविड नाइन्टीन के जो टीके हैं उनको लगाया जाएगा। पीएम द्वारा राज्यों के सीएम से अपील की गई है और वर्तमान में सबसे ज़्यादा जो खुराकें भिजाई जा रही हैं वो कहाँ पर भिजवाई जा रही हैं? महाराष्ट्र, राजस्थान और गुजरात में भिजवाई जा रही हैं, क्योंकि यहाँ पर ये ऐसे राज्य हैं जहाँ पर कोविड नाइन्टीन की संख्या सबसे ज़्यादा होती जा रही है। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर लिखा है कि नाइजर के नए प्रधानमंत्री कौन बनाए गए हैं? तो ये देखिए, इनका नाम है ओहोमोदो महामदो, ओहोमोदो महामदो। और नाइजर में वर्तमान में जो राष्ट्रपति हैं, इनका नाम है मोहम्मद बजोम द्वारा मंत्रिमंडल के अध्यक्ष के रूप में एक प्रधानमंत्री को नियुक्ति मिली है और इनका नाम क्या था? अहोमदो महामदो। तो ये हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और नाइजर की अगर राजधानी की बात करें तो देखिए नीमी इसकी राजधानी है और मुद्रा चलती है यहाँ पर फ्रैंक। मुद्रा कौन सी चलती है? फ्रैंक। तो यहाँ पर हम इसको कह सकते हैं अफ्रीकी फ्रैंक। तो यहाँ पर अफ्रीकी फ्रैंक भी बोलता है, इस तरीके से क्वेश्चन याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों, लिखा हुआ है कि पाँच लाख करोड़ रुपए के ए ए यू एम को पार करने वाली दुनिया की पहली म्यूचुअल फंड कंपनी कौन सी बनी है? तो देखिए यह है S B I mutual fund, S B I mutual fund. और यहाँ पर देखिए बात करते हैं S B I fund management की स्थापना की गई थी सात फरवरी उन्नीस सौ बानवे में। कब की गई है? सात फरवरी उन्नीस सौ बानवे में S B I fund management की स्थापना की गई थी। और यहाँ से सिर्फ इतना ही क्वेश्चन आपसे पूछेगा एग्जाम में और ज़्यादा डिटेल से नहीं पूछेगा, बस इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है दोस्तों, भारतीय सेना के किस अधिकारी ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के दो रिकॉर्ड तोड़े हैं? गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के दो रिकॉर्ड तोड़े हैं। एक यहाँ पर देखिए कौन है, इनका नाम भरत पन्नू। अब ये है कौन? सबसे पहले देखिए ये भारतीय सेना में लेफ्टिनेंट जनरल है, मतलब काफ़ी अच्छा पद है इनका ये, भारतीय सेना में लेफ्टिनेंट जनरल। अब दोस्तों इनके ज़रा रिकॉर्ड की बात करते हैं तो देखिए इनने कौन कौन से रिकॉर्ड तोड़े हैं। सबसे पहले देखिए इनने क्या करा है, एकल साइकिल करतब, एकल साइकिल करतब दिखाया इन्होंने। और इसमें इन्होंने 10 अक्टूबर 2020 को लेह मनाली मार्ग, लेह मनाली मार्ग 472 किलोमीटर का है, जो कितने का है, 472 किलोमीटर का जो लेह मनाली मार्ग था, इसको केवल 35 घंटे और 25 मिनट में साइकिल चला के पूरा कर दिया था। 35 घंटे और 25 मिनट में साइकिल चला के पूरा कर दिया था। इसके अतिरिक्त इनका जो दूसरा रिकॉर्ड है वो है 5942 किलोमीटर लंबा स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग बनाते हुए दूसरा वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। मतलब इनने पूरे स्वर्णिम चतुर्भुज को ही क्या कर दिया था, साइकिल के द्वारा चल दिया था। स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के तहत चार राज्यों दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को जोड़ा गया था। तो यह मतलब यहाँ पर देखिए इनने पूरे दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को साइकिल के द्वारा कवर कर दिया। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन और काफ़ी मतलब दाद देनी पड़ेगी इनकी, और क्योंकि काफ़ी मतलब स्ट्रॉन्गेस्ट पर्सन है जिन्होंने साइकिल से रिकॉर्ड बनाया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अब आज के क्विज क्वेश्चन की बारी है। क्विज क्वेश्चन है कि किसको वर्ष 2021 के W W E hall of fame में क्लास में शामिल किया गया है। तो यहाँ पर देखिए कल मैंने अपनी वीडियो में इसके क्वेश्चन को बताया था और आज आपसे क्विज में ये क्वेश्चन पूछा गया है और इस क्वेश्चन का आपको आंसर कमेंट करके बताना है हमारे को।
और कमेंट जरूर कीजिएगा। और लास्ट में जाते जाते पहले यही कहूँगा कि आप वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों के पास, अपने जितने भी पढ़ने वाले बच्चे हैं, जो भी आपके ग्रुप में, आपके व्हाट्सएप में ग्रुप है, उन सभी में शेयर कीजिए, ठीक है। तो इतना ध्यान रखिए, वीडियो को शेयर कीजिए, फिर आपके लिए और भी बेहतरीन क्लासेस मैं आपके लिए लेने लेके आने वाला हूँ इसी चैनल पे बहुत ही जल्द, ठीक है। और आज इस वीडियो को यहीं रुकते हैं, कल मिलते हैं नए क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।